नमस्कार, मैं हूं प्रफुल्ल केदारे और आप देख रहे हैं S S T muktangan, जहां व्यक्त होंगे मुक्त विचार, मुक्त मन। कारवोच्च निवातोच्च संथुटीच कतयुता कालेन धम्म सव्वन एतन मंगल मुत्तम। इसका मतलब है कि दोस्तों, समाज के हित में, समाज के कल्याण में कई सारे लोग अपना काम निस्वार्थ भावना से करते रहते हैं, लेकिन हमें ऐसे लोगों का सम्मान करना चाहिए, ऐसे लोगों का गौरव करना चाहिए, समाज के समक्ष उनका सकारात्मक दर्शन कराना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, S S T महाविद्यालय S S T muktangan के माध्यम से कई समय से ये काम निस्वार्थ भावना से कर रहा है। जी हाँ, भाषा किसी भी समाज का, किसी भी व्यक्ति का अभिव्यक्त होने का सशक्त माध्यम, उस देश की, उस समाज की, उस राष्ट्र की पहचान होती है। प्राचीन भाषा पाली ये हमारे देश का गौरव है, ऐतिहासिक गौरव है। जी हाँ, उसमें उसका इतिहास, आज तक उसमें हुए बदलाव और उसका संभाव्य भविष्य, इस बारे में आज हम विवेचन करेंगे, इस बारे में आज हम परामर्श लेंगे। इसलिए हमारे साथ इस पर चर्चा करने के लिए स्टूडियो में मौजूद है इस भाषा के प्रचारक, प्रसारक और चालीस साल तक अध्यापक रह चुके पंजाबराव प्रधान सर। आइए देखते हैं उनके इस कार्य की यह छोटी सी झलक।
एक शिक्षक की भूमिका से आप चार दशक से भी ज़्यादा समय से पाली जैसे ऐतिहासिक और वैश्विक भाषा को पढ़ाने में, उसके प्रचार प्रसार के लिए कार्यरत हो। तक्षशिला महाविद्यालय में आपने बत्तीस साल इस भाषा का दान दिया है। उन्नीस सौ अट्ठानवे में मुंबई विभाग शिक्षण विभाग बोर्ड में एक सौ आठ साल के बाद पाली भाषा का अध्यापन शुरू करने में आपकी अहम भूमिका रही है। ज्येष्ठ पाली अभ्यासक केशव एम भगत इनके मार्गदर्शन में पाली का सखोल ज्ञान प्राप्त कर आप आज भी पाली पाठ, सेमिनार, साहित्य सम्मेलन, विविध परीक्षाओं का आयोजन, व्याख्यान इनके माध्यम से पाली जन जन तक पहुंचाने के लिए प्रयासशील हो। इसीलिए आप दो हज़ार नौ से दो हज़ार तेरह तक महाराष्ट्र राज्य पाठ्यपुस्तक निर्मिति व अभ्यासक्रम संशोधन मंडल बाल भारती संस्था के संपादक मंडल सदस्य भी रह चुके हैं। पाली भाषा के कक्षा आठवीं के पाली पावेसो, पाली पवेसिका, कक्षा दसवीं के आलोको, पाली पकासो, कक्षा ग्यारहवीं के पाली कुसुमावली, पाली सुगंधावली, इन किताबों के निर्माण में आपकी सिफारिशों का महत्वपूर्ण सहयोग रहा है।
आपके इस कार्य को पाली पाठ संस्था मैत्रेय ट्रस्ट मिलिंद महाविद्यालय आयोजित धम्म दीक्षा सुवर्ण महोत्सव में आपको विविध पुरस्कारों से सम्मानित किया गया है। पाली जैसे अभिजात भाषा के प्रसार करने के आप कर रहे प्रयासों को sst महाविद्यालय का दिल से सलाम। जी हाँ, आज के sst muktangan के अतिथि वक्ता है पाली भाषा के अभ्यासक प्रचारक पंजाबराव कासाबाई सदाशिवराव पड़घान।
तो दोस्तों, हमने देखा कि प्रधान सर जो है कई सालों से पाली जैसे प्राचीन और ऐतिहासिक भाषा जो वैश्विक भाषा का रूप ले सकती है, ऐसी भाषा को चालीस सालों से भी ज़्यादा इस समाज में प्रचारित करने का, प्रसारित करने का और शिक्षित करने का काम कर रहे हैं। आइए हम इस आज की चर्चा के माध्यम से जानना चाहेंगे कि पाली भाषा का इतिहास क्या था, उसमें अब तक बदलाव कैसे आए और इसका संभाव्य भविष्य क्या रहेगा। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है sst muktangan में।
धन्यवाद प्रफुल्ल। इस sst महाविद्या महाविद्यालय के प्रधानाचार्य डॉक्टर पुरस्वानी जी और इनको और इनकी संस्था को मैं धन्यवाद देता हूँ, जहाँ पे प्राचीन भाषा, प्राचीन और अभिजात भाषा का संवर्धन होने के लिए उन लोगों ने जो प्रयास किया है उसको मैं आ, उसका मैं अभिनंदन करता हूँ। और मुझे बहुत प्रसन्नता हुई इस विषय पर बात करने की जो आपने आ, पहली बार प्रारंभ किया है, तो मुझे बहुत खुशी है इस बात पर।
पहल की है। जी हाँ सर, मैं आपके माध्यम से दर्शकों को बताना चाहूँगा कि पाली भाषा को जीवित रखना, उसका उसका प्रचार प्रसार करना, इसके लिए आपसे मिलकर हमने कई प्रोग्राम बना के रखे हैं, लेकिन पैंडेमिक जो महामारी है उसकी वजह से हम लोग रुके हुए थे। जैसे ही इस महामारी का प्रभाव कम होगा, हम पाली भाषा को हमारे छात्रों तक और जो जो सीखना चाहे उन तक पहुंचाने का एक अच्छा सशक्त प्रयास करेंगे। बस थोड़ा सा इंतज़ार है।
निश्चित हम लोग ये पाली भाषा के लिए आपके माध्यम से और आपके sst महाविद्यालय की माध्यम से आपका जो प्लानिंग है उस प्लानिंग को हम यशस्वी करने का काम कर जरूर करेंगे।
सर, आज हम स्वतंत्र भारत का अमृत महोत्सव मना मना रहे हैं, लेकिन अढ़ाई हजार साल पहले जो यही भारत जम्बूद्वीप के नाम से पहचाना जाता था, तो उस वक्त इस पाली भाषा का ऐतिहासिक महत्व क्या था?
जब तथागत सम्यक संबुद्ध को ज्ञान प्राप्त हुआ तब उन्होंने ये प्रचार प्रसार की भाषा, इसको मगध भाषा, मगधी मागधी भाषा कहते थे, लेकिन कालांतर में इसको पाली भाषा कहा गया। इस पाली भाषा ये तथागत के संदेशों की, त्रिपिटकों की भाषा है। ये ये पाली ती पाली इति पाली कहा जाती है। इसमें भारत का प्राचीन सामाजिक, धार्मिक और वैचारिक और भौगोलिक इतिहास इसमें समृद्ध तरह से बना हुआ है।
अच्छा,
इसलिए इस भाषा का इस भाषा में ज़्यादा सब आदमी का, मानव का विकास का सभी केंद्र बिंदु माना जाता है।
केंद्र बिंदु माना जाए।
और पुरातत्व विभाग का जब अगर अध्ययन किए तो सबसे ज़्यादा बुद्धकालीन इतिहास प्राचीन बुद्धकालीन है। और इस माध्यम से लेनी, विहार या स्तूप या अशोक का शिलालेख, इसका अगर अध्ययन करना हो तो पाली भाषा का अध्ययन अध्यापन करना जरूरी है। और इसका खास महत्व ये है पाली भाषा का कि साहित्य में नीतिमत्ता और नीतिमत्ता का आंतरिक चेतना को जागृत करने का काम पाली भाषा करती है। पाली भाषा में कोई वैज्ञानिक अवैज्ञानिक दृष्टिकोण या तथा अंधश्रद्धा नहीं है।
सर, जैसे कि आपने कहा कि बुद्ध काल में स्तूप हो या लेनी हो या शिलालेख हो, इनके माध्यम से पाली भाषा जीवित रही है। तो बुद्ध के महापरिनिर्वाण के बाद, उसके पश्चात इस भाषा का किस तरह से संवर्धन होते हुए आए है आज तक के दौर में तक?
आपका सवाल बहुत ही संशोधनीय है। तथागत भगवान बुद्ध जब तक जीवित थे तब तक पाली भाषा और धम्म और संघ ये जीवित था, लेकिन तथागत के महापरिनिर्वाण के बाद उनका जो अंतिम शिष्य था सुभद्र, उसने थोड़ा उपद्रव करने का काम किया। यह बात उस जमाने के महास्थविर महाकाश्यप ने सुनकर उन्होंने पहला धम्म संगीति का आयोजन किया। उस धम्म संगीति तथागत महापरिनिर्वाण के तीन महीने के बाद में वहाँ पे जो राजगृह में संपन्न हुई, उसका उपदेश उस उसका उद्देश्य यह था कि तथागत भगवान गौतम बुद्ध के जो उपदेश है उसको संग्रह करना, उसको स्मरण करना, उसका संरक्षण करना, उसका पठन करना, कंठस्थ करना और उसकी शुद्धता रखना और बुद्ध वचन दीर्घकाल तक कल्याणकारी कल्याण के लिए लोगों को प्रचार प्रसार करना। उसी के सौ साल बाद जब ईस्वी सन पूर्व तीन सौ तिरासी में वैशाली में वैशाली नगर में तथागत बुद्ध के कुछ भिक्षुओं में कुछ नियमों के संदर्भ में अवहेलना होती थी, तो उसको शुद्धता करने के लिए उस कालीन भिक्षुओं ने एक परिषद का आयोजन किया और कुछ जो नियम थे उसमें जो बदलाव किया था उसको शुद्धता किया, शुद्ध किया और वो द्वितीय संगीति कहलाई जाती है। उसके बाद में सम्राट अशोक का काल शुरू हुआ। वो तो पाली भाषा का प्रचार प्रसार का अंतर्राष्ट्रीय काम करने का काम, वो उन्होंने जो काम किया वो जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर तक लेके जाने का काम सम्राट अशोक ने किया।
प्रवर्तक थे वो। बिल्कुल बिल्कुल।
उस जमाने में भिक्षु संघ का सम्मान बढ़ता था और सब जाति पंथ के लोग पाली भाषा या बुद्ध संघ में दीक्षित होते थे।
आज विश्व में त्रिपिटक सभी भाषा में, उनकी राष्ट्रभाषा में उपलब्ध है। थाईलैंड, कंबोडिया, म्यांमार, श्रीलंका, ये देशों में त्रिपिटक बहुत ही सुंदरशक और आकर्षक रूप में उपलब्ध है। लंदन में पाली टेक्स्ट सोसाइटी के द्वारा पाली त्रिपिटक का निर्माण हुआ। इसी तरह पाश्चात्य देश में पाली सुचारू रूप से उसका अध्ययन अध्ययन हो रहा है। और भगवान बुद्ध के दो हज़ार पाँचवीं जयंती जब भारत में शुरुआत हुई, प्रारंभ हुई थी, तब भारत सरकार ने जगदीश कश्यप के द्वारा त्रिपिटक मालिका का निर्माण का काम किया है। और इसी तरह इगतपुरी में जो संशोधन पाली संशोधन केंद्र है, उसी में भी पाली भाषा का अध्ययन और संशोधन और पाली पाली त्रिपिटक का भाषांतर किया है। और इसमें भिक्खु धम्मरक्षित, महापंडित राहुल सांकृत्यायन, धर्मानंद कोसंबी, डॉक्टर बाबा साहेब अम्बेडकर, आज जिनकी जयंती है, पाली भाषा के जो प्रचारक थे डॉक्टर भद डॉक्टर भदंत आनंद कौशल्यायन, उनका बहुत ही योगदान है।
हाँ हाँ,
और डॉक्टर भदंत आनंद महाथेरो आदि लोगों ने पाली भाषा इस भारत में संवर्धन करने के लिए बहुत ही बहुत ही काम किया है।
बहुत काम काम किया है। तो सर, सदियों से ये आरोप भी तो होते हुए आया है कि पाली भाषा केवल बुद्ध और बुद्ध धर्म के प्रचार की भाषा है, तो इस आरोप में कहाँ तक सच्चाई पाई जाती है?
ये सारा सार आरोप गलत है। तथागत ये जो आरोप है ये नकारात्मक दृष्टि से किया है। तथागत का धम्म ये धर्म नहीं है, ये जीवन जीने की कला है। इस साहित्य में मानवतावाद है। अगर समाज में समता, बंधुत्व, अगर न्याय को प्रस्तापित करना हो तो जात और पंथ का अवसर आना नहीं चाहिए। पाली भाषा मनुष्य के बौद्धिक विकास और नैतिक स्वातंत्र्य का उद्घोष करती है।
तो इसका अर्थ ये हुआ कि पाली भाषा ये बुद्धि प्रामाण्यवाद को महत्व देने वाली भाषा है।
जी हाँ सर।
दर्शकों को मैं बताना चाहूँगा कि प्रधान सर ने पाली भाषा जीवित रखने के लिए, पढ़ाने के लिए अपनी उम्र के चालीस साल व्यतीत कर दिए हैं। मराठी भाषा राज्य मंडल समन्वयक रह चुके हैं, संपादक सदस्य रह चुके हैं और बाल भारती जो हमारी अभ्यासक्रम की पुस्तिका है उसके संपादक सदस्य रह चुके प्रधान सर ने पाली भाषा के अभ्यासक्रम की रचना में अपना योगदान दिया है। सर, आपके साथ में इसी क्षेत्र से जुड़े हुए सदस्य हैं जो समन्वयक रह चुके हैं बाल भारती के और मराठी और पाली भाषा राज्य मंडल के विशेष सदस्य जो रह चुके हैं माधव मेश्राम जी, जिन जिन्होंने आपका काम, आपका सफ़र, आपका काम बहुत नज़दीक से देखा है, आपके प्रति उन्होंने अपनी भावना इस वक्त व्यक्त की है, वो देखते हैं।
मेरा और पंजाब प्रधान सर का संबंध सबसे पहले दो हज़ार आठ में हुआ है, संपर्क में आए हैं। उसके बाद दो हज़ार बारह और तेरह में एच एस सी बोर्ड के अंदर इयत्ता नौवीं से लेके बारहवीं तक का अभ्यासक्रम तैयार किया गया है। वो अभ्यासक्रम तैयार करते वक्त अभ्यासक्रम कैसा तैयार करना चाहिए, तो मुद्दों के आधार से और नवांग सत्तु शासन इसको आदर्श मानकर अभ्यासक्रम तैयार किया गया है। जैसा कि विद्यार्थियों की सामाजिक, शैक्षणिक, राजकीय, पारिवारिक, कौटुंबिक, आर्थिक परिस्थिति, पर्यावरण विषयक बातें, ये सब ध्यान में रखते हुए अभ्यासक्रम तैयार किया गया है। विशेष कहने की बात यह है कि दिनांक आठ अगस्त दो हज़ार उन्नीस अभ्यासक्रम सुधारित अभ्यासक्रम आराखड़ा पुराने सिलेबस के ऊपर तैयार करने की पूरी जिम्मेदारी जो है वो जिम्मेदारी प्रधान सर ने बहुत खूबी से निभाई है। धन्यवाद।
दो हज़ार नौ में बाल भारती में इयत्ता आठवीं पाली प्रवेशो और इयत्ता आठवीं संयुक्त पाली प्रवेशिका संपादन मंडल में काम करने का मौका मुझे मिला। उस संपादक मंडल में मेरे जैसे ये गुरु रहे हुए एम भगत सर, उनके साथ काम करने का मौका मिला, बागड़े सर उनके साथ काम करने का मौका मिला। तब हम लोगों ने ये दोनों किताब का संपादन करना किया। उस टाइम इस किताब दोनों किताब का वैशिष्ट्य ये था कि भारत में या महाराष्ट्र में पहली बार भारतीय संविधान जो उद्देशिका थी उस संविधान उद्देशिका का भाषांतर हमने पाली भाषा में किया।
तो आप चालीस साल से इस पाली भाषा का अध्ययन अध्यापन कर रहे हैं, बच्चों को पढ़ा रहे हैं, लोगों को पढ़ा रहे हैं। तो मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि इस पाली भाषा का व्याकरणिक संदर्भ जो है, व्याकरण जो भाषा शास्त्र है, वो और भाषा जो रहती है उनके जैसी ही होती है कि कुछ अलग बदलाव रहते हैं इसमें?
वैसे ही है जैसा कि पाली भाषा में पच्चुपन्न काल यानी वर्तमान काल है, न अनागत काल यानी भविष्य काल है और अतीत काल यानी भूतकाल है। जैसा कि हम इस संदर्भ में, में, में एक वाक्य के रूप में देखते हैं कि अहं गामं गच्छामि, मैं गाँव जा रहा हूँ। भविष्य भविष्यवाणी में अगर करेंगे तो अहं गामं गच्छिसामि, और भूतकाल में अगर करेंगे यही सेंटेंस अहं गामं गच्छिं, ऐसा रूप उसका तीनों तीन काल में हम लोग कर सकते हैं।
इसमें धातु रूपावली है, नाम रूपावली है, और जैसा कि संधि विग्रह जैसा अदर अदर भाषा में जो होता है ऐसा ही इस भाषा में है।
बिल्कुल सर, आपके मार्गदर्शन में, आपके माध्यम से पाली भाषा जो है महाराष्ट्र के सभी स्कूलों तक पहुंची थी और इससे हजारों जो छात्र हैं पाली भाषा सीखे हैं और अपनी ज़िंदगी में, अपने जीवन में उसका उन्होंने अनुसरण किया हुआ है। तो उसी में से एक आपकी छात्र है प्रणाली सावंत, आपने उसे क्या दिया है, पाली भाषा ने उसे क्या दिया है, इस प्रति उसने अपनी प्रतिक्रिया यहाँ पर व्यक्त की है, वो देखते हैं।
ही आमच्या जीवनाचा भाग नसती आणि प्रधान सरांनी आमच्यामध्ये ते बीज रोवलं नसतं तर कदाचित जगाच्या अंतिम सत्याचा शोध घेण्याचा आमचा प्रयत्न कधी सुरूच झाला नसता. तो सुरू झालेला आहे. आत्ताशी आम्ही अणुरेणूच्या कणाइतकंही यश प्राप्त केलं नसेल कदाचित, पण त्या मार्गावर आम्ही आहोत. तर त्याला जिवंत ठेवण्याचं काम जे आहे किंवा त्याला प्रारंभ करण्याचं कार्य जे आहे ते पाली भाषेच्या माध्यमातून होत आहे. पाली ही केवळ भाषा नाही तर ते एक तत्त्वज्ञान आहे, ते एक विज्ञान आहे की ज्याद्वारे विद्यार्थी आहे किंवा कोणी पण व्यक्ती जर या पाली भाषेचं ज्ञान घेईल, आत्ताची जी काळाची गरज आहे, एक शांततेने जीवन जगलं पाहिजे किंवा करुणामयी जीवन जगलं पाहिजे, त्याचं बीज रोवण्याचं काम जे आहे ते प्रधान सरांनी पालीच्या मार्फत आमच्यामध्ये केलेलं आहे.
धन्यवाद प्रणाली।
सर, आमतौर पर ऐसा माना जाता है कि हर सोलह किलोमीटर के बाद उस भूप्रदेश का उस भाषा में संकर होता है, उसका प्रभाव होता है। तो क्या पाली भाषा में इतना कालखंड जाने के बाद में भी कुछ संकर हुए, कुछ बदलाव हुए?
हम यह स्वाभाविक मान सकते हैं क्योंकि तथागत भगवान बुद्ध के जो शिष्य थे वो अनेक प्रदेशों के प्रतिनिधित्व करते थे, उनकी अनेक आ, उनकी बोलियां थी। जब आ, जब आप आपस में अगर बात करते थे तो वो मगधी भाषा में वो चर्चा करते थे। लेकिन तथागत जो जो शिष्य थे कुछ मगध थे, वैशाली, मिथिला, काशी, इस राष्ट्र के प्रतिनिधित्व करते थे। इसका मतलब यह है कि इस भाषा में भी कुछ बदलाव हुए हैं। जैसा कि आज के अपने महाराष्ट्र में हम देखते हैं तो ठाणे जिला में जैसा हम ग्रामीण भाग में जाता है जाते हैं तो इकर इकर तिकर कहते हैं, और थोड़ा सा आगे जाते हैं तो खानदेश में हम लोग उसको आता तथा कहते हैं, और बाद में जब हम थोड़ा सा मनमाड़ की तरफ जब जाते हैं तो ईड तिड कहते हैं। जब हम लोग थोड़ा विदर्भ में जाते हैं इत्थ तित्थ कहते हैं। इस तरह का संकर इस भाषा में होने का बहुत बड़ा चांस है, ऐसा मुझे लगता है।
तो सर, क्या बात है कि आज तक पाली भाषा को अभिजात भाषा का दर्जा प्राप्त हुआ नहीं, उसे जिस तरीके से चाहिए था उस तरीके से लोकाश्रय या राजाश्रय मिला नहीं?
सम्राट अशोक के काल में इस भाषा को राज्य भाषा का दर्जा प्राप्त हुआ था। भारत सरकार के जो अभिजात भाषा के जो सब नियम हैं, वो अभिजात भाषा के जो नियम है उसमें ये भाषा को श्रेष्ठ दर्जे का इतिहास होना चाहिए, वैशिष्ट्यपूर्ण भाषा होना चाहिए, इस भाषा का डेढ़ डेढ़ दो साल दो डेढ़ दो हजार साल का इसको इतिहास होना चाहिए। तो पाली भाषा अभिजात भाषा का दर्जा परिपूर्ण करती है।
तो सर, हर भाषा की अपनी स्वतंत्र लिपि होती है, तो क्या पाली भाषा की लिपि के बारे में क्या कहेंगे?
भारत के लिखित इतिहास की शुरुआत सम्राट अशोक के शिलालेखों से होती है। यह सर्वश्रुत है, क्योंकि इसके पूर्व के काल का कहीं प्रूफ नहीं मिलता है। सम्राट अशोक के शिलालेखों का सबसे पहला लिप्यंतरण जेम्स प्रिंसेप उन्होंने अठारह सौ सैंतीस में किया, लेकिन उस समय उस लिपि का नाम क्या था यह मालूम न होने के कारण जेम्स प्रिंसेप ने इस लिपि को इंडिक स्क्रिप्ट अर्थात प्राचीन भारतीय लिपि ऐसा कहा। कालांतर में उन्नीसवीं सदी में इस लिपि को ब्राह्मी लिपि का नाम दिया, जिसे कि विशेष ऐसा प्रूफ नहीं मिलता। प्राचीन भाषा लिपि इस पर अध्ययन, अध्यापन और संशोधन करने वाली नासिक स्थित ट्रिबिल्स इस संस्था ने दो हज़ार चौदह में सबसे पहले अशोक के शिलालेखों की लिपि धम्म लिपि यह थी, यह है, यह समप्रमाण सिद्ध किया।
सर, इस आपके सफ़र में आपके एक सहकारी रह चुके हैं बोरोले सर, उन्होंने भी आपके इस सफ़र के प्रति अपनी भावना व्यक्त की है, वो देखते हैं।
आदरणीय आयुष्मान प्रधान सर आणि मी एकूण पस्तीस वर्षे एकत्रितपणे तक्षशिला विद्यालय माध्यमिकमध्ये अध्यापनाचे कार्य केलेले आहे. आमच्या शाळेमध्ये पाली विषय सुरू करण्यामागे प्रधान सरांचे फार मोठे प्रयत्न आहे. त्यांच्या प्रयत्नामुळेच आमच्या शाळेमध्ये पाली विषयाला सुरुवात झाली. सुरुवातीला इयत्ता आठवीचा आठवीची एक तुकडी पाली विषय अभ्यासायची. नंतर हळूहळू पूर्ण शाळेतले सर्व विद्यार्थी पाली विषय अभ्यासू लागले. इयत्ता आठवी ते दहावीचे एकूण त्यावेळेला जवळजवळ चौदाशे ते पंधराशे विद्यार्थी असायचे. या सर्व विद्यार्थ्यांना पाली विषय शिकवायला एकमेव प्रधान सर असायचे आणि सर अगदी आवडीने सर्व विद्यार्थ्यांना पाली विषय शिकवायचे. पाली विषय आणि प्रधान सर यांचं जवळचं असं एक घनिष्ठ असं एक नातं आहे. अशा या प्रधान सरांच्या कार्याची दखल महाराष्ट्र राज्य पाठ्यपुस्तक निर्मिती मंडळ बालभारतीने घेतली. त्यांना बालभारतीचे सदस्यत्व देऊन त्यांचा गौरव करण्यात आला. बालभारतीमध्ये असताना पाली विषयाचे इयत्ता आठवी ते बारावीपर्यंतच्या पाठ्यपुस्तकांचे लेखन प्रधान सरांच्या हस्ते झालं. त्या लेखनामध्ये प्रधान सरांचा फार मोठा सिंहाचा वाटा होता. महाराष्ट्र राज्यामध्ये एकूण नऊ विभागीय मंडळ आहे. एस एस सी बोर्डाचे नऊ विभागीय मंडळ आहे. त्या सर्व नऊच्या नऊ विभागीय मंडळांमध्ये प्रधान सरांना अशा विविध कार्यासाठी पाचारण करण्यात येत होते. मग पुणे असो, औरंगाबाद असो, मुंबई असो, अमरावती असो, नाग नागपूर असो, स असं कुठलंही बोर्ड शिल्लक नव्हतं की त्या ठिकाणी प्रधान सरांना आमंत्रित केलं गेलं नव्हतं. असे असले अशी विचारसरणी असलेले आदरणीय प्रधान सर याचा आम्हाला अभिमान आहे.
Thank you sir.
Sir, जैसे कि हमने शुरुआत में यहाँ पर व्यक्त किया था कि S S T महाविद्यालय पाली भाषा को यहाँ से सिखाने के लिए वर्ग शुरू करने वाले हैं, लेकिन कोविड की वजह से हम लोग रुके थे। जैसे इसका प्रभाव अब कम हो जाएगा तो हम उस उपक्रम को अमल में लाएंगे। तो मैं आपको जाते जाते ये पूछना चाहता हूँ कि S S T महाविद्यालय के छात्र हो या अन्य लोग हो जो हमारा यह इंटरव्यू देख रहे हैं, अगर उन्हें पाली सीखना है तो क्या करना पड़ेगा?
इस महाविद्यालय को मैं पहले धन्यवाद देता हूँ कि जो अभिजात भाषा है, अभिजात भाषा का शुरुआत करना ये बहुत बड़ी बात है। मैं यहाँ के प्राचार्य और संस्था चालक को thank you कहता हूँ कि ये पाली भाषा या अभिजात भाषा का अगर केंद्र अगर शुरू होता है तो मैं सभी छात्रों को और सभी लोगों को आह्वान करता हूँ कि जब पाली केंद्र शुरू हो जाएगा, जब पाली भाषा का अभ्यास केंद्र यहाँ पे शुरू हो जाएगा, तब आप लोगों ने इस भाषा का लाभ लेना चाहिए, ऐसा मुझे लगता है।
तो दोस्तों, किसी समाज की, किसी देश की सभ्यता, संस्कृति अगर जिंदा रखनी है तो उसकी भाषा, उसकी लिपि जिंदा रहना बेहद ज़रूरी होता है। जी हाँ, आज की चर्चा के माध्यम से हमने पाली भाषा के विविध अंगों पर यहाँ पर चर्चा की, विवेचन किया। सर, मैं आपका बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ कि आपने यहाँ पर आकर पाली के इतिहास पर रोशनी डाली। आपका बहुत बहुत आभार सर।
धन्यवाद।
तो दोस्तों, कला हो, साहित्य हो, संस्कृति हो या आज जैसे अभिजात और प्राचीन भाषा पाली का यहाँ पर परामर्श हुआ, ऐसे कई समाज के विभिन्न क्षेत्रों में काम करने वाले लोग रहते हैं। हमारा काम है S S T muktangan के माध्यम से आपके समक्ष उन्हें लाना और हम वो करते रहते हैं। जी हाँ, ऐसे ही लोगों से हम आपको परिचित कराते रहेंगे। आप देखते रहिए S S T muktangan.